सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। आज के इस वीडियो में जिस दवा के बारे में हम बात करेंगे वह दवा पिछले 6-7 सालों पहले ही इंट्रोड्यूस की गई थी और हाल ही के दिनों में इसका बहुत ही ज़्यादा प्रयोग लिया जा रहा है। दवा का नाम है levosulpride. Levosulpride neuroleptic एजेंट तथा prokinetic एजेंट दोनों ही तरह से कार्य करती है। साथ ही जो levosulpride है ये आपको टेबलेट तथा इंजेक्शन फॉर्म में मार्केट में मिल जाएगी। इसकी जो टेबलेट है आपको सिंगल साल्ट टेबलेट तथा कॉम्बिनेशन साल्ट टेबलेट दोनों में मिल जाती है, जैसे कि पेंटाप्राजोल, ओमेप्राजोल, रेबिप्राजोल के साथ को कॉम्बिनेशन। लेकिन इस वीडियो में हम levosulpride सिंगल साल्ट टेबलेट के बारे में जानेंगे। इस टेबलेट के बारे में सबसे ज़्यादा जो कंफ्यूजन रहता है वो इसको यूज़ को लेकर रहता है, किन किन बीमारियों में इस दवा का प्रयोग लिया जाता है, कि क्या क्या मात्रा में डोज दी जाती है, यह मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करूंगा। साथ ही कई अन्य जो डाउट है, जैसे किन किन व्यक्ति को दवा नहीं दी जा सकती, इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं, क्या नाम से आपको मार्केट में मिल जाती है, क्या क्या अलग अलग इसकी स्ट्रेंथ अवेलेबल है, ये सभी बातें और इसके अलावा भी कई अन्य महत्वपूर्ण जो डाउट है आपके वो सभी मैं क्लियर करूंगा। इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखें, जिससे संपूर्ण जानकारी levosulpride टेबलेट के बारे में आपको मिल सके। साथ ही वीडियो को भी इसे लाइक करें और चैनल पर यदि पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका दोस्त मोहित और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। वीडियो में सबसे पहले हम levosulpride tablet की ब्रांड नेम के बारे में जान लेते हैं, जिससे कि आप सभी इससे परिचित हो सकें। और यह जो दवा है ब्रांड नेम से ही मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल रहती है। जो इसकी पॉपुलर ब्रांड नेम है उसमें Lesuride tablet, Lesuride OD tablet, Nexipride tablet, Neopride tablet और Levazeo tablet प्रमुख है। और हो सकता है जो मैंने ब्रांड बताई इसके अलावा कोई दूसरी ब्रांड भी आपके एरिया में अवेलेबल हो, क्योंकि जो ब्रांड नेम रहती है एरिया और डॉक्टर के अकॉर्डिंग अलग अलग रहती है, परंतु जो दवा का मूल नाम रहेगा वो levosulpride ही रहेगा। इसलिए एक ब्रांड दूसरी की जगह सब्स्टिट्यूट की जा सकती है, दूसरी की जगह दी जा सकती है। दोस्तों अगर levosulpride tablet की स्ट्रेंथ की बात की जाए, क्या क्या मिलीग्राम ही अवेलेबल है, तो ये दो अलग अलग स्ट्रेंथ में, जैसे लोअर स्ट्रेंथ और हाई स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। लोअर स्ट्रेंथ में यह 25 मिलीग्राम, 50 मिलीग्राम तथा 75 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है और हायर स्ट्रेंथ में 100 मिलीग्राम तथा 150 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। दोस्तों अगर बात की जाए इसकी क्या प्राइस रहती है, तो जो लोअर स्ट्रेंथ है ज़्यादा प्रचलित है, इसलिए इसकी लोअर स्ट्रेंथ की मैं आपको प्राइस बताऊंगा। जो levosulpride 25 मिलीग्राम की टेबलेट है ये आपको लगभग नब्बे रुपये की एमआरपी मिल जाती है, 10 टेबलेट। जो 50 मिलीग्राम की टेबलेट है आपको एक सौ पंद्रह रुपये में और जो 75 मिलीग्राम की टेबलेट है एक सौ छियालीस रुपये की एमआरपी मिल जाती है। और हो सकता है जो कोई ब्रांड है इससे कुछ सस्ती भी मिल जाए, कुछ महंगी मिल जाए, जो एवरेज प्राइस थी मैंने आपको बताई है। अब वीडियो में इस दवा के सबसे बड़े डाउट को मैं क्लियर करने जा रहा हूं, जो कि इसके यूजेस को लेकर है, किन किन बीमारियों में इसका प्रयोग लिया जाता है और कौन कौन डॉक्टर इसका प्रयोग करते हैं। दोस्तों, जैसा कि यह जो दवा है neuroleptic तथा prokinetic एजेंट के रूप में कार्य करती है, तो इसका प्रयोग भी बहुत ही वाइडर है। अगर prokinetic एजेंट के रूप में इसके प्रयोग की बात करें तो उससे पहले मैं आपको बता दूं prokinetic एजेंट होते क्या हैं। जो prokinetic एजेंट है वो हमारे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट का जो मोबिलिटी है, जो गतिविधि है, उसकी रिदम तोड़े बगैर बढ़ा देते हैं। इसे हम prokinetic एजेंट कहते हैं। इसके रूप में जो बीमारियाँ जिसे आप वो ठीक करता है वो है ब्लोटिंग, मतलब गैस बनना पेट में, इसके अलावा नोजिया या वोमिटिंग रहना, हार्ट बर्न की शिकायत रहना, कॉन्स्टिपेशन रहना, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम नाम की बीमारी रहना जिसे शॉर्ट में हम आईबीएस कहते हैं, इसमें आंतों में सूजन आ जाती है। इसके अलावा डिस्पेप्सिया मतलब खाना नहीं पचने के कारण पेट में दर्द होना, यह जो समस्याएं ये as a prokinetic agent levosulpride सभी बीमारियों को ठीक करता है। और इन सभी में जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल के डॉक्टर है, गैस्ट्रोलॉजिस्ट डॉक्टर है, साथ ही फिजिशियन है, इसका बहुत ही अच्छा प्रयोग करते हैं। इसके अलावा जो दूसरी इसकी प्रॉपर्टी है neuroleptic एजेंट की तरह, तो उसमें जो साइकेट्रिक डॉक्टर है इसका ज़्यादा प्रयोग लेते हैं। जैसे यदि किसी व्यक्ति को साइकोसिस नाम की एक समस्या हो गई हो, ये एक मानसिक स्थिति है जिसमें व्यक्ति की जो कल्पना शक्ति है और जो वास्तविकता है इन दोनों में वो डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाता। इसके अलावा सिजोफ्रेनिया के जो नेगेटिव सिम्टम्स है, जैसे कि उसकी मोटिवेशन में कमी आ जाना, व्यक्ति को स्टैंडिंग नहीं कर पाना, प्रॉपर रूप से नहीं बोल पाना, साथ ही कोई पेशेंट है जो एंजाइटी डिसऑर्डर से ग्रसित है या डिप्रेशन का कोई पेशेंट है, इन्हें भी जो साइकेट्रिक डॉक्टर है levosulpride tablet एडवाइस करते हैं। और जो पेशेंट है जिसको वर्टाइगो मतलब चक्कर आने की समस्या है, तब भी ये दवा साइकेट्रिक डॉक्टर द्वारा दी जाती है। और दोस्तों एक इसका और यूज़ है जो है प्री मेच्योर इजेकुलेशन को रोकने के लिए, इसमें भी इसका प्रयोग बहुत ही अच्छा है, अच्छा रिजल्ट देखा गया है। और हो सकता है जो मैंने डिजीज बताई इसके अलावा भी डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस से इस दवा को किसी अन्य बीमारी में भी प्रयोग ले तो न्यू रिसर्च स्टडी और अपने एक्सपीरियंस से प्रयोग ले सकते हैं। दोस्तों अब अगर बात करें यह जो दवा है levosulpride किन किन पेशेंट को नहीं दी जानी चाहिए, या जब भी आपको ये दवा लिखे तो वह कौन सी कंडीशन है जिसके बारे में आपको डॉक्टर को बताना चाहिए। सबसे पहले यदि कोई महिला है जो बच्चे को दूध पिला रही है, ब्रेस्ट फीडिंग मदर है, या कोई महिला है जिसकी ब्रेस्ट में किसी प्रकार की गांठ है, इसके अलावा कोई पेशेंट जिसको एड्रिनल जो ग्लैंड है, एड्रिनल ग्लैंड के संबंधित कोई बीमारी हो, एपिलेप्सी मिर्गी की समस्या हो, जीआई ट्रैक्ट में ब्लीडिंग हो, मतलब किसी भी हमारे जो डाइजेस्टिव सिस्टम है इसमें ब्लीडिंग की समस्या हो, या इंटेस्टाइन में कोई मेटालिक वस्तु फंस गई हो, तो इन सभी पेशेंट को ये दवा नहीं दी जाती। साथ ही इनसे अगर आप पीड़ित हैं तो अपने डॉक्टर को ज़रूर से बताएं। और जब आप levosulpride tablet ले रहे हो तो उस समय आपको एंटासिड सिरप का प्रिपरेशन का प्रयोग नहीं करना है, जिसमें कि सुक्रालफेट हो, एल्यूमिनियम या मैग्नीशियम हो। अगर ये इसका प्रयोग करते हैं तो आपको जो डिजायर इफेक्ट levosulpride का वो नहीं मिलता है। साथ ही जो एंटीकोलिनर्जिक medicine जैसे हायोसिन, एट्रोपिन, डाइसाइक्लोमिन, ड्रोटावरिन, इसका भी प्रयोग levosulpride tablet के साथ नहीं करें। और जब आप इस टेबलेट का प्रयोग करें तो अल्कोहल का सेवन नहीं करें, उसे अवॉइड करें। ये कुछ सावधानी आपको रखनी है। साथ ही जो मैंने डिजीज़ बताई उसके लिए अगर आप पीड़ित हैं, आपको कभी हुई है तो डॉक्टर को ज़ोर से बताएं। जैसे कि जो levosulpride tablet है, अगर आप बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो आपको डोज डिसाइड करके लिख सकें, और अगर आवश्यक नहीं हो तो कोई दूसरी मेडिसिन आपको लिखी जा सके। अब वीडियो के आगे के पार्ट में हम levosulpride tablet के साइड इफेक्ट के बारे में जान लेते हैं। यदि किसी व्यक्ति को साइड इफेक्ट होते हैं तो क्या क्या हो सकते हैं। जो कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें महिलाओं में पीरियड का डिस्टर्ब हो जाना या पीरियड का बंद हो जाना, ये समस्या देखी गई है। या कोई महिला है जिसने बच्चे को जन्म नहीं दिया है, चाहे वो अनमेरिड हो या मैरिड हो, उनके स्तनों में दूध आने लग जाना। पुरुषों में गायनेकोमेस्टिया की समस्या, मतलब पुरुषों की जो स्तन है वो महिलाओं की तरफ बढ़ जाना, और जो शारीरिक संबंध बनाने की इच्छा है उसमें कम या ज़्यादा हो जाना, बहुत तेज़ बुखार आना, कंफ्यूजन की स्थिति रहना, ब्लड प्रेशर का हाई या लो हो जाना, बहुत ज़्यादा पसीना आना, हार्ट रेट का बढ़ जाना, ये कुछ समस्याएं साइड इफेक्ट के रूप में देखी गई। यदि ये या इसके अलावा कोई दूसरे अनवांटेड अगर इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत इस टेबलेट को लेना बंद करो, अपने डॉक्टर से मिले, जैसे कि फर्दर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके और फ्यूचर में इस टेबलेट का आप प्रयोग नहीं करें। दोस्तों अब वीडियो क्लास में हम जान लेते हैं levosulpride tablet की डोज क्या रहती है, कितनी मात्रा में दी जाती है। जैसे कि जो दवा की डोज रहती है पेशेंट की एज, वेट तथा जो डिजीज़ का टाइप है उसके अकॉर्डिंग दी जाती है। यहाँ पर हम पेट से संबंधित जो बीमारियाँ हैं, नोजिया, वोमिटिंग, हार्टबर्न, ब्लोटिंग, उसमें क्या डोज दी जाती है वो मैं आपको बता दूँ। जो 25 मिलीग्राम की टेबलेट है उसे दिन में दो बार या दिन में तीन बार आवश्यकता अनुसार दी जाती है, और जो इसका नॉर्मल ड्यूरेशन रहता है तीन दिन से लगाकर पाँच दिन रहता है, किसी किसी व्यक्ति में से सात दिन भी दिया जाता है। levosulpride tablet को हमेशा खाने के पहले लेने की सलाह दी जाती है, और यदि पेशेंट इसको खाने के पहले लेना भूल गया हो तो खाने के बाद में भी ले सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपने जो पिचहत्तर मिलीग्राम की टेबलेट है, जब भी इसको खरीदा होगा आपने ज़रूर से देखा होगा, इसके साथ में ओ डी लिखा हुआ आता है, मतलब वंस इन ए डे, ये सस्टेन रिलीज फॉर्म में आती है। और जब भी पिचहत्तर मिलीग्राम की टेबलेट डोज में दी जाएगी तो हमेशा दिन में एक बार लेने की सलाह दी जाती है, क्योंकि सस्टेन रिलीज टेबलेट होने के कारण जो दवा है पूरे दिन थोड़ी थोड़ी रिलीज होती रहती है, एक के अलावा दूसरी दवा लेने की आवश्यकता नहीं रहती है। और जब भी यह दवा एल्डरली पेशेंट, जो बुजुर्ग व्यक्ति उनको दी जाती है, तो डोज है वो कम रहेगी, जैसे 25 मिलीग्राम की टेबलेट दिन में एक बार ही दी या दिन में दो बार दी, इससे ज़्यादा नहीं दी जाती। और जो साइकेट्रिक डिसऑर्डर होते हैं, जो मैंने बताया neuroleptic एजेंट के रूप में कार्य करती है, तो उस समय जो इसकी डोज रहती है वो हायर रहती है। जब भी आप ये दवा लें, आप अपने डॉक्टर के जो इंस्ट्रक्शन है उसको प्रॉपरली फॉलो करें, और जितने दिनों तक आपको लेने के लिए कहा है उतने दिनों तक ही लें, जिससे कि आपको डिज़ायर इफेक्ट मिल सके। और इसी के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा मैंने जानकारी आपको देने की कोशिश करी है। उम्मीद करता हूँ कई सारे आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे और वीडियो आपको ज़ोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए ज़रूर से इसको लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और की भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए रेड बटन को दबाकर जरूर से सब्सक्राइब कर दो, जो पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं, जो आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मुफ्त में मिल सके और मेरा वीडियो मुफ्त में आप देख सकें। आप तो अपने दोस्त मोहित आदि के साथ देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.